शार की ताजा खबरे देखने के लिए इंग्डी से न्यूज चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकाउन दबाना ना भुलें राज्य में फसे लोगों को AST अपने घर ले जाएगी राहत और पुनर्वसन मंत्री विजय वड्डेटिवार ने कहा कि सरकार यात्रा के खर्च के लिए भी भुक्तान करेंगी वड्डेटिवार ने कहा कि 10,000 AST बस राज्य के घर में फसे लोगों को ले जाएगी यात्रा का खर्च राहत और पुनर्वसन विभाग द्वारा वहन किया जाएगा अपेक्षित लागत लगबग 20 करोड रुपे है वड्डेटिवार ने यह भी कहा कि इस फैसले का कार्यान वैकल से शुरू होगा अगले दो दिनों में राज जमें फसे हुए लोगों को AST द्वारा उनके घरों के लिए रवाना कर दिया जाएगा सुनिया जिन गांदी ने कहने के हिसाब एं लोगों को रेलवे से हमने मुपत उनके गाव तक स्टेट तक पहुशाने का काम हमने शुरू किया है परिबन देड़जार लोग है उनकी विवस्ता हम लोग कर रहे हैं इसी के साथ बहार से लोग जो आ रहे हैं उनको अंध्रप्रदिश की सरकार और तेलंगाना की सरकार ने इन लोगों को जिल्ला के महारास्टे के सिमा तक पहुचा है था उनको भी हमने उस जिल्ला तक पहुचाने का काम किया है और उसके लिए हमारे तरफ से कांग्रेस के तरफ से पालक मंद्री उनकर पालक मंद्री के नाते 200-200 गाड़ी लगा का परिवन 12 लाक रुपे खर्चा कर पे इन लोगों को उनके उनके गाव तक शहर तक पहुचाने का काम किया है अब आने वाले दिनों में महारास्टर के अंदर में अनुक डिस्टिक में लोग अपने जगे पे जो उनको अपने गाव को जाना है तो उस दुसरे डिस्टिक के लोगों को उस गाव तक जाने के लिए व्यवस्ता की आवशक्ता थी उसकी परवान की आवशक्त कि अबने निर्देश के साब से हमारे डिपार्में अपत्ति व्यवस्तापन और मदद पुनोर्शन की विपार की मात्या से इस मुपत याने फ्री में बसेस उपलब्द कराये जाने का निर्णेलिया और बसेस के लिए जो खर्चा आएगा वो सब खर्चा हमारा डिपार्मेंट उसको देगा इसके लिए मैं आभारी विक्तर करता हूं कि हमारे परिवन मंत्री ने भी 10,000 बसेस इस काम के लिए देने क निर्णेलिया और उन्होंने तैयारी दर्चाई अब हम लोग इन सब लोगों को जैसे कुना में हो गए तो उसको चंदरपूर में जाना है चंदरपूर के लोगों को मुमई में जाना है तो महारास्त के विदिन स्टे उन लोगों को आपने अपने घर तक फ्री में तो चुरादाई अगा